डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय में सातवें दिन भी सर्वर ठप रहा। इससे विश्वविद्यालय का कामकाज बंद पड़ा है। इससे डिग्री अंक तालिका और माइग्रेशन समेत अन्य कार्य की पेंडेंसी बढ़ गई है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय में सातवें दिन भी सर्वर ठप रहा। इससे विश्वविद्यालय का कामकाज बंद पड़ा है। इससे डिग्री अंक तालिका और माइग्रेशन समेत अन्य कार्य की पेंडेंसी बढ़ गई है। सर्वर शुरू नहीं होने से छात्रों को डिग्री अंक तालिका और माइग्रेशन नहीं मिल पा रही। विश्वविद्यालय में बीते बुधवार से सर्वर बंद पड़ा है। इसका संचालन करने वाली Digitex technologies India private limited कर रही है। इसके निदेशक डेविड मारियो डेनिस ने प्रभारी कुलपति रहे प्रोफेसर विनय पाठक के खिलाफ कमीशन खोरी की शिकायत की थी, जिसकी जांच एसटीएफ कर रही है। आरोप है कि उसका भुगतान नहीं होने के कारण एजेंसी ने सर्वर और कामकाज बंद कर दिया है। नई एजेंसी भी नहीं आई है। इस कारण विश्वविद्यालय में सात दिन से अंक तालिका, डिग्री माइग्रेशन, ऑनलाइन सत्यापन, ऑनलाइन आवेदन समेत अन्य सेवाएं बंद पड़ी हैं। इससे विश्वविद्यालय में पेंडेंसी बढ़ गई है। रोजाना 2000 से अधिक छात्र विश्वविद्यालय से बिना समाधान के लौट रहे हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय शिक्षणेतर कर्मचारी संघ के अध्यक्ष अखिलेश चौधरी ने कहा कि विश्वविद्यालय में हर कार्य में भ्रष्टाचार किया जा रहा है। सर्वर कई दिनों से बंद है, लेकिन कुलपति और कुल सचिव इसे संज्ञान में नहीं ले रहे हैं। इससे हजारों छात्रों के भविष्य पर बनाई है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर ओम प्रकाश का कहना है कि सर्वर चालू कराया जा रहा है, एक दो दिन में शुरू हो जाएगा। सी न्यूज के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।